नमस्कार तो आज मैं बात करने वाला हूँ अपुईया के बारे में पूरा मेटर जो है ना आज हम इसको सुल्टा की मानेंगे पूरा खतम करके मानेंगा जिस बात को और इसमें मैं कुछ आपको चीजे भी बोलने वाला हूँ जिसको आपको फॉलो करने अधरवाइस आप है क्यों कहना चाहा रहा हूँ ठीक है क्योंकि मैं हमेशा भारती फुटबॉल प्लेयर्स के बिल्कुल पीछे बिल्कुल लगे रहता हूँ यार इनके साथ कुछ भी भेदभाव या कुछ भी होना नहीं चाहिए चाहिए वो इंडिया टीम में हो चाहिए वो कोई स्टेट की टीम में हो चाहिए कोई लोकल लीग में खेल रहा हूँ ठीक है भारती फुटबॉल खिलाड़ी तो है बस वही कि नेशनल टीम की जर्सी साथ उसने नहीं पहनी तो एक दिन पहने लेगा महनत करके हो भी कोई दिक्कत नहीं है तो अपुया तो कई लोग जैसे की लगता ना ऐसा सबका चल रहा है ना गनित तो मैं आपको मैं और मैं नहीं बताँगा आपको क्लियर्टी जो है इसके उपर आई एसल की वेबसाइट ही आपको जो है क्लियर कर देगी कि किसका परफॉर्मेंस लीग लेवल में अच्छा चल रहा है और क्यों अपुया को होना चाहिए और एक बात है कि अपुया क्यों टीम में नहीं खेल रहा है इसके पीछे के जो स्टोरी हम तक पहुची है वो कितनी सही है इसके बारे में ना आप जानते ना मैं जानता हूँ उसके बारे में किवाल दो लोग जानते है एक खोद इगोरिस्ट में जानते है दूसरा अपु तो अपने को उससे कुछ करना नहीं, अपने को ये करना है, कि अगर deserving है, तो खिलाओं, ठीक है, तो अब देखी, मैं आपको थोड़ा सा, और हाँ, मैं आखरी में भी बताने वालेंगी, एक चीज जिसके कारण, अपुया का करियर आप बरबाद कर सकते हो, आप ही, हम fancy, है न कि मैं कोई change करके दिखा रहा हूँ, Indian Super League की website पे, आप जाईए, CDM पे कौन-कौन खेलता है, अपुया, रोहित कुमार, जैक्सन, तीनों के starts आप खोल लीजे इंडियन Super League की website पे, मैं भी खोल लेता हूँ, 2022 का season का आपको खोलना है, तो देखीजे ये Indian Super League की website है, इसमें अप की performance हमने TV पे देखा और अपुया उसमें को काफी अच्छे दिखे, अब अगर कि coach इनको क्यों नहीं लिया, क्या नहीं लिया, तो starts भी क्या कह रहा है, ये भी हम देख लेते हैं, जो Indian Super League खुद बता रहा है कि भाई देखो, इन प्लेयर ने ऐसा performance जो ISL में दिया था, और जाना चाहिए, तो सबसे पहले देखे, अपुया की बात करते हैं, इन्होंने 17 मैच खेले, 1200 मिनट खेला, तीन गोली स्कोर किये थे, और अगर mainly एक चीत देखा जाया, 11 चांस इन्होंने create किये थे, और अगर defensive side भी आते तो 4 block इनके आया थे, और 12 interception आया थे, ठीक है, तो इस तरीके से थोड़ा से एक defensive और passing accuracy की बात करें, 84% का passing accuracy था इनका पूरे overall season, ठीक है, अब same हम इन्सको अगर रोहित कुमार से compare करते हैं, तो रोहित कुमार का देखे, 19 मैच खेले उन्होंने, 1200 मिनट खेले, इन्होंने भी 3 गोल करें, 81% इनकी passing accuracy थी, साथ चांस इन्होंन difference निकालना है, वो आप खुद निकाल सकते हैं, फिर same Jackson का यहाँ पर, Jackson का भी देख लेते हैं, Jackson ने 20 मैच खेले, 1700 मिनट खेला, 83% passing accuracy थी थी, 9 चांस create किये इन्होंने भी, और 4 ब्लॉक 27 इंटरसेप्सन आया थे, और इनका तो काफी involvement रहा है, क्यों किरलर वास्टरस में तो इसका ज्यादा अच्छा है, और same Jackson का भी यहाँ पर देख सकते हैं, तीनों प्लेयर का आपने देख लिया, Jackson का, Rohit का और अपुया का, आप देखें यहाँ पर मैं यहाँ कोई तीसरा परसन कुछ नहीं बोल रहा है, यहाँ पर आपको stats खुद बोल रहा है, कि हाँ, अपु अपके लिए उनको नहीं लिया गया, यहाँ पर बिल्कुल questions आएंगे, कि यहाँ क्यों नहीं लिया गया, अभी तो अच्छे form में चल रहा है, अच्छे form में चल रहा है, ठीक है, तो यह एक सवाल खड़ा होता है, बागी otherwise अगर आप बोलेंगे, कि performance club level पे last season किसा आप सब अपके लोग कर पे लिएर को देखा जाया, तो रोहित नहीं performance दिया था, और रोहित नहीं चल रहे है, इसके लिए हम उनको रिटि्टिसाइस भी कड़ रहे है, ठीक है, एईसा नहीं कि हम नहीं बोल रहे है, भीया, रोहित तो नहीं चल पाल रहे तो भी उनको खिलाए जा आपूया कहा नहीं लाजमी Buyimal लाजमीर आपने अपलिया अप्विया के सपोर्ट में कुछ भोला के तुमिट के विलीफ लेने चलाया वह इंटाना सी बँफीशंट में किया Nä नहीं वह उन वह जाने अभी अपुया ने क्या स्ट्रेट्मेंट दिया कि कोच की मर्जी है कोच अगर में कोई लेना चाहें तो लेना चाहेंगे बाकि वह तो नेशनल टीम में खेलना चाहते हैं उनकी डिजायर यह है और बहुत इस शांदार गेमप्ले हो करते हैं यह हमने देखा भी हो है तो अब ट्विटर पर अगर आप बोलेंगे हैं उनके लिए केंपेंट चला हैं मान लिजे उनके बीच में क्या बात अपने को पता नहीं हम यहां पर हमने एक बखेड़ा खड़ा कर दिया ऐसा मानलोपन ने बना दिया तो जो चीज नहीं भी होगी है जो छोटी सी होगी उसको हम चिंगारी लगा देंगे ठीक है यह हैस्ट्रेक और यह सब करके फिर क्या होगा वो कोच ने अगर उस चीज को इगो पर ले लिया तो जिंदिगी में सबसे बेकार चीज है इगो इगो पर आपने किसी भी बात को ले लिया तो आप जो है सामने आल को देखोगी निसामनाले को सुनोगी निए ठीक है क्यूंकि आपको पता इगो इंसान को बरबात कर देता है एक तरीके से है ना आपको पता है तो भाई आप देखी अगर मान लीजे वाथ इगो पे चलिए कि यह फैंस खड़े हो रहा है प्लियर के साइड से यह नहीं वो त तो भाई अपुय है जब तक इस्टेमिच है तब तक टीम में भले आजाएंगे स्कॉर्ड में फैंस के सपोर्ट के कारण लें कभी भी उस टीम का पार्ट नहीं बन पाएंगे तो ओर आल क्या होगा उनका जो नेस्नल टीम करियर है है ना वो खराब हो जाएगा बरबाद ह हो जाएगा जब तक इस्टेमिच रहेंगे तो इसलिए वो चीज मत करो इसलिए मैंना कोई हैस्टेक चला है ना कुछ रख्यों क्योंकि अगर आप एक प्लेयर होंगे तो आप उस चीज को समस्ते होंगे आपने भी टीम में खेला होगा अगर कोच और किसी प्लेयर के किया करो लेकिन हर चीज में आप बोलोगों कि हर चीज ट्विटर पर नहीं चलती ना भाई अगर आपको कुछ चाहिए FSDL से को दिक्कत है FSDL से बात करो अगर आपको EFF से दिक्कत है FSDL से बात करो आप उस पोजिशन पर है अब ट्विटर पर बख़डा करके क्या करना चाह रहे हो मेरा हमेशा से यह रहा है Twitter पर ख़डा करके क्या करना चाह रहा है आप थोड़ी ना कोई वह हो कि आपको है digital marketing करना है जिसकी बात है अब देखो में को किसी से प्रॉब्लम है और मैं मान लिजे personally हम सब मिलके जानते एक दूसरे को में को आप से प्रॉब्लम है तो मैं सिधा आप से बात करूँ है देख भाई है ना प्लेयर रिलीस करने चाहिए आपको यह वह और मान लिजे आप नहीं मान रहे बात तो मैं उस चीज को प्रॉब्लम है जो पॉजिदीव प्रॉब्लम है उसको बेना सोचे कर दो लेकिन नहीं है तो अपुई और अप्लेयर कर बात कर देंगे और रिलीस चाला जाएगा उसको को दिक्कत नहीं है एना उसको लगए फैंस मेरे खिलाफ हो गय है जोड़ के चल जाला जाएगा खत पुया भाई को बस consistent जो है performance को लेकर रहना चाहिए अगली बार जब टीम बनेगी उसमें गोडिस्ट में ने उनको नहीं लिया अगर ये performance के बाद भी क्योंकि अभी performance बहुत अच्छा गल रहा अगर नहीं लिया देन हम फिर उनके support में खड़े होंगे ये बिलकुल 16 आने सज बात क्योंकि तब हमको लग जाएगा कि अब कुछ गड़बड बहुत जादा वाली है क्योंकि अभीत क्यों नहीं लिया क्योंकि मुझे पता है कि कब चीज कब बोलना है ठीक है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोग मुझसे गलत चीज भी बुलवा चुक है जैसे आपने देखा मोहन बगान इस बंगॉल की कुछ सहीं चीजे मुझे बताई आती है कुछ गलत चीजे बताई आती है मैं तो सेंटीमेंट में चीजे बोल देता हूं क्योंकि में को इंडियन फुटबॉल से प्यार है त तो वो मैं अभी कोशिश कर रहा हूं तो मैंने अभी आपको यहां पर दिखाया परफॉर्मेंस की कैसा रहा स्टाइट आपको दिखाया पिछले सिजन के कैसे क्या रहा है क्यों कि इस प्लेयर को लिया गया था और अभी जो प्लेयर नहीं चल रहा है तो नहीं चल रहा है तो उसके लिए भी हमने बोला ऐसा नहीं कि नहीं बोल रहा है, क्योंकि आपको गलत पर गलत और सहीं पर सहीं बोलना पड़ेगा, अगर आप एक इंडियर फुटबॉल फैन है तो, अगर आपको कहीं मतलब नहीं है, तो आपको कुछ भी ओपीनियन बोलते रहो, कोई दिक्क में को गलत के खड़े होना है, तो तब मैं हो जाओंगा, तो यह सिंपल सा मेरे साइट से, बागी आप क्या कहना चाहेंगे, आप जरूर बताइए, और मैं किसी न कोच के सपोर्ट में रहता हूं, न किसी के सपोर्ट में, ठीक है, मैं रहता हूं, इंडियन फुटबॉल के सपोर्ट में, यह मैं पहले हजार बार बार बोल चुक हूं, कई लोग जो समझते हैं न कि मेरी चीज़े को समझ नहीं पाते हैं, कई बार, तो वो मैं बोल रहा हूं कि इंडियन फुटबॉल के लिए आप अच्छा करो, इधर से मैं आपको जिंदाबाद वाले नारे लग आप आपको उपिनियन दीजिए, कि आप अप क्या चाहेंगे, कि आपको एक क्या चीज़े लगती है, अपुया डिजर्विंग है, ठीक है, या अधर प्लेयर डिजर्विंग नहीं है, या अपुया को क्यों नहीं लिया जा रहा होगा, इसके बार में आपको भी नहीं पत इसके लिए बागी बाते हम तप करेंगे तो आपके जो भी थौट्स है आप जरू कमेड में लिखके बताएगा और इसी तरह आप इंडियर फुटबॉल को सपूर्ट करते रहे हैं बहुत दो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिन जय भारत